Happy birthday to you.
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप शुभ जन्मदिन स्पेशल, आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi और आप सबके लिए ये कार्यक्रम एक संजीवनी है जो आपके पूरे आने वाले एक वर्ष के लिए आगाहित जानकारी देती है, आगाह कराने वाली जानकारी देती है। आपके लिए एक बहुत सकारात्मक प्रभाव दिखाती है। आप सबके लिए शिक्षा से लेकर हर क्षेत्र में एक नया रास्ता तैयार करती है। शिक्षा दिनांक 8 मई को पैदा हुए लोगों की कैसी रहेगी? व्यापार, प्राइवेट सेक्टर की नौकरी, गवर्नमेंट सेक्टर की नौकरी, दाम्पत्य जीवन, मैरिड लाइफ, सारी जानकारी एक साथ मिल जाती है। हम आपको सब कुछ एक साथ बता देते हैं महज 5 मिनट में। तो आइए शुरुआत करते हैं। और हाँ, अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है 8 मई को, तो निस्संदेह दाम्पत्य जीवन अच्छा रहे इसके लिए भी हम एक उपाय बताएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बताते हैं कि दिनांक 8 मई को अगर आपका जन्म हुआ है तो आपकी शिक्षा कैसी रहेगी। मित्रों, शिक्षा के क्षेत्र में आ रही किसी भी प्रकार की बाधा को आप दूर पाएंगे। शिक्षा क्षेत्र में आपकी सफलता कदम चूमेगी। आप पूरी तरह से सफल होने जा रहे हैं। किसी बड़ी उपलब्धि की तरफ आपके कदम बढ़ गए हैं। शिक्षा क्षेत्र जुलाई अगस्त के बाद बिल्कुल मन लगेगा आपका। दोस्त यार आपके फेवर में रहेंगे। आपका पुराना कोई नोट्स कोई ले गया होगा तो अगस्त सितंबर में वो बच्चा दे देगा। कई बार होता है ना कि आप बहुत मेहनत से कोई नोट्स तैयार किए, 10-20 किताबों से निचोड़ निकाले और अचानक से कोई मित्र उसको ले गया और नहीं दे रहा है, इंटेंशनली नहीं दे रहा है या लापरवाही बस नहीं दे रहा है। दिसंबर के बाद इंस्टीट्यूशन चेंज करने के लिए दिन अच्छा है। अगर आप दिनांक 8 मई को पैदा हुए हैं तो बिजनेस का सेक्टर आपका बहुत अच्छा है। बिजनेस के मामले में हर प्रकार से आप सकारात्मक सोच रखेंगे।
हो सकता है कि आपका बिजनेस एकदम से अचानक चल निकले। आप बिजनेस के क्षेत्र में एक बड़ा प्रभाव छोड़ेंगे। दिनांक 8 मई को जन्म पाए लोग किसी दोस्त यार के द्वारा किसी बिजनेस में चीट किए जा सकते हैं दिसंबर के बाद। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति अच्छी है, किसी तरह की समस्या नहीं प्राप्त करेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कोई बड़ी हस्ती आपका फेवर कर जाएगी। दिनांक 8 मई को पैदा हुए लोगों को प्राइवेट सेक्टर में बॉस के साथ किसी तरह की नकारात्मक स्थिति की जो परिस्थिति पैदा हो सकती है वो 15 अक्टूबर के बाद दिखाई देती है। सूर्य का एक अदद परिवर्तन और सारी स्थितियां बॉस के साथ नोकझोंक। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी समर्पित रहेंगे, किसी तरह की बाधाएं नहीं आएंगी। थोड़ा बहुत जुलाई में समस्या हो सकती है, लेकिन अगस्त आते आते संभल संभल जाएगी। बड़े बुजुर्गों का हस्तक्षेप जनवरी फरवरी में एक बार पुनः आ रही बाधाओं को दूर करेंगे। संतान को लेकर के कुछ विषयांतर हो सकता है पति पत्नी के मध्य में, लेकिन फिर भी संभालने की कोशिश आप करेंगे और सफलता आपको जरूर मिलेगी। ऐसे कपल जो सेपरेशन की कगार पे हैं, जो तलाक के लिए फाइल कर चुके हैं, केस अटक रहा है, ऐसे लोगों के लिए अगस्त महीना बहुत मुफीद रहेगा। प्रयास तेज करिएगा, सफलता मिल सकती है। तो दिनांक 8 तारीख को पैदा हुए ऐसे लोग दाम्पत्य जीवन को संभालने का बहुत प्रयास करें, जिससे उनके दाम्पत्य जीवन में आ रही बाधाएं दूर हों। लव लाइफ, दिनांक 8 तारीख को अगर आप पैदा हुए हैं तो लव लाइफ में अकस्मात ऐसी समस्या आ सकती है कि आप अलग हो जाएं, और ये समस्या आएगी कब? 20 मई के बाद कभी भी। 30 जून के बाद स्थिति फिर से सामान्य होगी और फिर सब कुछ अच्छे ढंग से चलेगा। शादी की चर्चा लव लाइफ वाले कन्वर्ट करने के लिए कि भाई अब शादी कर लिया जाए, अगर विचार कर रहे हैं तो फरवरी 20 के पहले अभी रुक जाएंगे, या हो सकता है कि सितंबर में एक बार ट्राई करें। वैसे तो स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। दिनांक 8 मई को जन्म पाए लोग स्वास्थ्य के मामले में आंखों से संबंधित समस्याओं से जूझ सकते हैं। चश्मा लग सकता है या चश्मा का नंबर बढ़ सकता है। दिनांक 8 मई को अगर आपका जन्म हुआ है तो स्वास्थ्य को लेकर के हार्ट की प्रॉब्लम, दैट मीन्स बीपी और शुगर, सांसों की दिक्कत भी परेशान हो सकती है अगर आप 8 तारीख को पैदा हुए हैं। क्या उपाय करना चाहिए, आइए अब ये जान लेते हैं लगे हाथ।
उपाय के तौर पर 3 पीपल के पौधे अस्पताल में रखना है और 3 जरूरतमंदों को भोजन कराना है। ऐसे लोग दो जो 8 मई को पैदा हुए हैं और कोशिश कर रहे हैं दाम्पत्य जीवन को सेटल करने की, वो सावधान रहें। चलिए बात कर लेते हैं 8 मई को जिनकी शादी हुई है। दाम्पत्य जीवन को अच्छा रखने के लिए वो क्या करें, 3 लौंग किसी धागे में बांधकर, लाल रंग के धागे में बांधकर पीपल के पौधे में, और पीपल का पौधा ना होने पर किसी भी पौधे में बांध सकते हैं। बहुत आभार इस प्यार के लिए। और नए शेड्यूल प्लेट किन किन शहरों में कब कब रहेंगे हम देख सकते हैं। अभी फ़िलहाल सबसे लेटेस्ट जो हम पहुंच रहे हैं बनारस और लखनऊ पहुंच रहे हैं। 21-22 बनारस है, 23-24 लखनऊ है। डेट्स आपके सामने हैं। बाकी शहरों के लोग ध्यान दीजिएगा। इंदौर वाले थोड़ा सा पेशेंस रखें, थोड़ी सी डेट आगे की जा चुकी है। आप उसके हिसाब से अगर कहीं आसपास से आ रहे हैं तो अपना शेड्यूल बना लें। बाकी, बाकी जानकारी के लिए दिनेश जी, राकेश जी आपके साथ जुड़े हुए हैं। नमस्कार। Culture, nurture, future. Our vision, your future. Miracle of earning in education. We keep you first. We keep you ahead. Serving humanity, serving nation. Let's unite for biggest educational revolution. A win-win opportunity. A school for all, income for all, respect for all, success for all. Lifetime earning. Seed to success. Life is short. Let's connect, reach out and make it large. For franchise inquiry, please contact Mr. Rakesh Chaturvedi on 9873860000. You can also contact on another number 9354619250.